प्यारे बच्चो, मानचित्र की जिस विकास यात्रा को अभी तक आप देख पाए, उसमें बड़ा विकास तब और हुआ जब ये यात्रा पंदरवियां सोल्वे शताब्दी में हुई. पंदरविय शताब्दी में एक बड़ा नाम इतिहास में आता है, क्लाडियस टॉलमी का, क्लाडियस टॉलमी एक गणितगी की रूप में, एक भूगोल वित्ता की रूप में, एक मानचित्रकार की रूपे पहचाने जाते हैं इतिहास में, उन्होंने मानचित्रों पे बहुत पूर भूमी का निभाती थी इस किताब का महत तो इतना ज़्यादा था कि दुनिया के बहुत सारी भाषाओं में इसका अनुआद हुआ लोगों ने इसे बहुत गहराई से समझने की कोशिश की और यही कारण था कि इसे समझने और इसके विकास के लिए जैसे जर्मनी स्कूल, बिटिश स्कूल, फ्रांस स्कूल ऐसे इसकूलों के स्थापना हुई उद्देश था नक्षों के घ्ञान को समझना उसे विक्सित करना और उसे अपने देश के लिए अपने जिगा के लिए इस्तेमाल करना यह जो बात हुई उसके पिछे एक बड़ा कारंट था आपको याद होगा वास्कोडी कामा ने भारत पहुंचने के लिए एक बड़े लंबे रास्ते का उप्योग किया था वो चाहता तो भूमद्यस अगर के इस्तमाल करते हुए बहुत आसानी से कम समय में कम खर्श में हिंदोस्तान के पहुंच सकता था लेकिन एक बड़ी वज़ा थी कि अरब के लोगों ने भूमद्यस अगर के रस्ते के इस्तमाल करना प्रतिबंधित कर रखा था यही वज़ा थी कि यूरोप के बहुत सारे लोग ने राष्टों के तलाश कर रहे थे ताकि वो दुनिया के अलग-अलग हिस्सों के साथ संपर्क स्थाबित कर सके इसी बिज़ सोलवे श्ताब्दी में एक और बड़ा काम हुआ एक देश जिसे आप हॉलेंड के नाम से जानते हैं वहाँ पर व्यापार के लिए काफे विकास के संभावना हैं उसमें पैदा हुई और एक बड़े व्यापारिक केंदर के रूप में इसका विकास हुआ इसके लिए उन्होंने समुद्रिक के बड़े हिस्सों में अपना वर्चा से स्थापित कर लिया था बहुत सारे बंदरगाह उन्हें बना रखे थे और उनके बहुत सारे व्यापारिक के अंदर भी इस्थापित हुए थे विक्सित हुए थे ये चाहते थे कि दुनिया के अलग-अलग हिस्सों से जुड़ें और उनके साथ व्यापार का विस्तार करें और यही वज़ा थे कि ये भी चाहते थे कि दुनिया को समझने के लिए उनके रास्तों को पहचानने के लिए नए रास्ते बनाने के लिए नक्षों के विकास पर और काम किया जाए तो इन्होंने लोगों को बहुत प्रोसाहित किया जो नक्षों में रूचियां रखते थे उनको उन्होंने बड़ी सुविधाय पैदा की उस समय इतिहास में एक और नाम हमारे सामने आता है वो है जराडस मरकेटर जराडस मरकेटर ने तब तक बने हुए दुनिया के तमाम सारे नक्षों का बहुत बारिकी से गहराई से अध्यान किया उन्हें समझने के कोशिश की, उन्हें काफी सारे संशोधन किये, उनका जो काम है वो मरकेटर मैप प्रोजेशन के नाम से दुनिया में जाना जाता है तो ये तमाम सारी कोशिशे हुएं सिर्फ इस बात के लिए कि लोग दुनिया के दूसरे हिस्सों तक पहुंच सकें, उनके बारे में जान सकें, उनके संपदा, उनके संस्किति और तमाम चीजों के बारे में समझ सकें और उसका उपयोग व्यापारिक उद्देशों के लिए किया जा सके ये कुछ उद्देश थे